सावन के महिने में आने वाली नाग पंचमी का हिंदु धरम में बहुत खास महत बताया गया है। इन जातकों की कुंडली में काल सर्ब दोस होता है उसके निवारन के लिए नाग पंचमी का दिन उचित और मैतोपून बताया गया है। धार्मिक गरंतों के अनुसार यदि इस 시 जातक की कोननी में काल supplied दोस हैं। उस दोस्ससे मुक्ति पाना चाहता है । हरिद्वार में पूजा करने से सर्फ दोस्से पून्डू से मुक्ति मिल जाती है। काल सर्फ दोस्से मुक्ति पाने के लिए हृवwar सबसे मैतोपून और उचित इस्थान है काल सर दोस को लेकर क्या कहते हैं हरिद्वार के जोतिसी सुनिए नाग पंचमी नो अगस्त को आ रही है जो की इसमें परतिवर्स नाग पंचमी के परुको स्रावन मास में सभी धुमदाम से मनाते हैं साथ ही भगवान भोले संकर की कृपा स्रावन मास में अधिक होने से नाग पंचमी परुका महत्व बढ़ जाता है अब नाग पंचमी में हमें क्या करना चाहिए किस चीज से हमें लाव मिलता है क्या चीज करने से हमारे सब कश्ट दूर होते हैं कहने का भी पर आई यह है नाग पंचमी को नाग एवं सर्प की पूजा करने से हमें काल सर्प दोस से मुक्ति मिलती है अगर हम विधी विधान से नाग पंचमी के दिन काल सर्प की पूजा पूर्ण विधी से करें तो काल सर्प से होने वाला जो दोस है उससे हमें पूर्ण रूप से मुक्ति मिलती है सास्त्रों में भी नाग पंचमी को काल सर्प से दोस मुक्ति का उपाय बतलाया है इसके तिरिक्त नाग पंचमी परुको हम सनातन धर्माव लंबी घरों में भी नाग पंचमी की पूजा करते हैं इसका भी बहुत बड़ा महत्व है बात और खास यह है उस दिन सर्प को लोग है उगर वो उनको सर्फ मिल जाता है कई बार सर्प को दूद्ध पिलाने वाले कोई विक्ति यह सबेरे डाइब के आ जाते हैं और वो दूद्ध पिलवाते हैं उससे भी काल सर्प दोस से मुक्ति प्रावत होती है और नाग पंचमी का हमारा जो पर्व है वो सार्थ सर्फ लोला बनको सर्प दोग्ग पई है